Welcome friend, Yukti IAS पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 24 जनवरी है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में PT, Mains और इंटरव्यू एंड कौन कौन से टॉपिक को कवर किया गया है जो यूपीएससी और स्टेट पीसीएस एस्पिरेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप लोग फिल करते हैं उसमें PT फैक्ट क्या है उस पर भी हम लोग नज़र डालेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग yukti ias का यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में महत्वपूर्ण सुझाव के साथ साथ जो PT फैक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं उसके भी उत्तर देने का प्रयास कीजिए। साथ ही साथ ऐप yukti ias का ऐप डाउनलोड कीजिएगा, वहाँ पर आप लोग को एक कम्युनिकेशन ग्रुप बना हुआ है, उस पर भी आप दैनिक जागरण से लेटेस्ट चीज़ों को क-, शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ बहुत से टेस्ट अवेलेबल है yukti ias प्लेटफॉर्म पर, आप उसे विजिट कर सकते हैं। आंसर राइटिंग अवेलेबल कराया गया, कल से आंसर राइटिंग अवेलेबल है, आप लोग सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं, कवर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग पहले प्रश्न को आज देखते हैं जो दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस में जो प्रश्न सीरीज चल रहा है उसमें आज प्रश्न पुनः शामिल किया गया है। तो उसमें देखिए पहला प्रश्न आप लोग का आंसर देना है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 2022 के क्वेश्चन आया है यूपीएससी में, देखिए नया नया क्वेश्चन है यूपीएससी के एग्जाम PT में आपको 2022 का जो एग्जाम हुआ उसमें आपको पूछा गया है। एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक, एशियन डेवलपमेंट जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक है, पक्षपात प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था, missile technology, technology control regime, सही शंघाई सहयोग संगठन, शंघाई कॉपरेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है, भा-, उपयुक्त में भारत किसका सदस्य है। तो आप लोग बताइएगा क्या ये पी-, जो दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस में है इस तीनों टॉपिक पर कवर किया गया है नहीं कि भारत की सदस्यता किसमें है। अगर फिर भी आप लोगों का आंसर नहीं आएगा सही तो देखिए समस्या कहाँ आ रही है, समस्या आ रही है चीज़ों को याद करने में, समझने में। सारे टॉपिक जो हैं आपको कवर किए जा रहे हैं धीरे धीरे, और वो प्रश्न आपको देखिए यूपीएससी के प्रश्न में 2022 में ये प्रश्न पूछा गया है। इसी प्रकार 2023 का जो एग्जाम होगा तो इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे जो आपको दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस में कराए जा चुके होंगे। इसलिए अच्छे से पढ़िए आप लोग, समझिए, चीज़ों को कवर कीजिए। अब इसके बारे में ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं किसका सदस्य भारत के तौर पर दे रहा है। केवल 1 और 2, केवल 3, केवल 2 और 3, और ऑप्शन डी में 1 2 3। तो आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा कि भारत इन तीन संगठनों में से किसका सदस्य है, है ना। तो आपको आंसर अपना दे देना है कमेंट सेक्शन में। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, दूसरा क्वेश्चन है प्रोजेक्ट 75 जो योजना है उसके तहत कितने पंडु स्वदेशी पनडुब्बी निर्माण की योजना बनाई गई है, योजना है तो उसमें 4 है, 6 है, 8 है, उपयुक्त में से कोई नहीं है। इसका भी आंसर आप लोग बताइएगा, और इस पर भी मैंने पहले भी दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस में कवर किया है, तो आप लोग दोनों का आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब तो इसी में देखिए पहला प्रश्न जो टॉपिक है आपको परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर जाने जाएंगे अंडमान के 21 द्वीप। तो इसके संदर्भ में पीछे पह-, पहले भी एक बार न्यूज़ आ चुका है, तो आज उसकी घोषणा, घोषणा हो चुकी है। तो इसके संदर्भ में कुछ बातें हैं, अच्छे से इसका PT फैक्ट कवर कीजिएगा, क्यों इतना महत्वपूर्ण है, इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ छ-, एक सौ छब्बीसवीं जयंती मनाई जा रही है, उस श्रद्धांजलि दी गई है, उनको दी गई, उसी के उपलक्ष्य में चीज़ों को किया गया। सबसे पहले तो ये आप लोग को याद रखना। दूसरा, ये जो सुभाष चंद्र बोस स्मारक की प्रकृति जो प्रतिकृति का अनावरण करते हुए नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंस से ये करते हैं। परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर द्वीपों का नामकरण होता है तथा यहाँ पर क्या किया जाता है, सुभाष चंद्र बोस की स्मारक स्मृति बनाई जाती है। उसके बाद कहा, उनके द्वारा कहा गया कि 2043 पह-, सबसे पहली बार अंडमान की भूमि पर नेताजी के तिरंगा फहराया था। इन सब उपलब्धियां आप लोग हिस्ट्री में पढ़े होंगे, पढ़ाया गया होगा, ये सब चीज़ें आप लोग को पता होगी। पर यहाँ पर कुछ चीज़ें आप लोग को जरूर जाननी चाहिए, जैसे इनका नामकरण 2018 में ही सुभाष चंद्र बोस के नाम पर स्मारक के तौर पर सुभाष चंद्र द्वीप के संदर्भ में किया जा चुका है। इसकी बातें पहले भी हुई है। यहाँ पर देखिए नीचे इसी से संबंधित न्यूज है, पहले उसको देख लेते हैं, उसके बाद कहाँ कहाँ किनका किनका हुआ है नाम दिया गया उसको हम लोग एक बार देख लेंगे। एक सेकेंड वेट कीजिएगा, बहुत बेहतर तरीके से यहाँ पर कवर किया गया है। देखिए यहाँ पर सारे परमवीर चक्र जो हमारे देश के हैं, बलिदान हैं, उन बलिदान सूरवीर जो है उनका नाम दिया हुआ है। एक बार ज़रूर इसे इनको देखिएगा, याद कीजिएगा, थोड़ा सा कवर कर लेना सारी चीज़ों को। मेजर सोमनाथ शर्मा, शैतान सिंह, लांस नायक अल्बर्ट इक्का जो थे, सभी किस किस राज्य से आप लोग अपने अपने स्टेट वाले को कम से कम याद करना है। साथ ही साथ एक सीरीज में परमवीर चक्र जो विजेता 21 द्वीपों का नाम है उसे जरूर याद रखिएगा, ताकि ये एग्जाम में कहीं से भी प्रश्न पूछे तो उनका भुलाना नहीं है। तो यहाँ देखिए बात यहाँ पर है, आपको सीरीज याद रखना है। देखिए सीरीज यहाँ पूछा जा सकता है PT फैक्ट के रूप में। पूर्वी तट पर कौन है, पश्चिमी तट पर कौन है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है आपको। एक प्रश्न का फॉर्मेट ये हो सकता है। दूसरा आपको क्रम में पूछ सकता है, सबसे पहले द्वीप में अंडमान निकोबार द्वीप के अगर क्रम सजाने को बोला जाए कि, कि कौन से क्रम में परमवीर चक्रों का नामकरण किया गया है, तो जैसे आपको योगेंद्र जगदूत शर्मा, इसके बाद आपको शैतान सिंह, इसके खद्दे पार, इसके बाद आपको चार नाम यहाँ याद रखना। ऐसे ही नीचे से भी होगा। तो ये सीरीज आप लोग को सभी को बना लेना है। जैसे पूर्व में बना लीजिएगा, क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में भेजिएगा इसको दिख के, पूर्व में किस किस आपको परमवीर चक्र का नामकरण किया गया है द्वीपों का, पूर्व, पूर्व में और एक पश्चिम में, दोनों का कम से कम याद रख लेना है। कम से कम फाइव फाइव तो याद ही रखना है आपको, इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा, फाइव फाइव कम से कम याद रखना है। दूसरा क्रम से आप लोगों को बना लेना, पूर्व उत-, ऊपर से नीचे तक का और नीचे से ऊपर तक, या उत्तर से दक्षिण तक का और दक्षिण से आपको उत्तर तक के सीरीज को भी बना लेना है, कम से कम पाँच लोगों का। इससे होगा कि दो तरीके से प्रश्न अगर पूछे, एग्जामिनर है ना, थोड़ा दिमाग अधिक लगाते हैं क्वेश्चन बनाने में, तो अगर पूछा जाए तो आप इसे कवर कर लीजिएगा। इस मैप से आपको यही जानकारी प्राप्त होगी कि कहाँ पर किसका किया गया है, ठीक है। चलिए, और इन सारे सेना नायक का नाम एक बार अच्छे तरीके से आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि ये दिया हुआ है, इसे अच्छे से आप लोग कवर कर सकते हैं, पेपर आपको कटिंग दे दिया जाएगा। चलिए अब हम लोग बात करेंगे, देखिए एससीओ की बैठक के लिए भारत आ सकते हैं पाकिस्तानी पीएम, ऐसी बातें की जा रही है। हालांकि देखिए यहाँ पर फिल्म फेस्टिवल चल रहा है एससीओ का, तो उसमें पाकिस्तान का कोई अभी आमंत्रण नहीं स्वीकार किया है। हालांकि भारत ने आमंत्रण दिया था, तो इससे संबंधित चीज़ों को आपको देखना है। तो एससीओ चर्चा में है, तो एससीओ क्या है, इसके संधि संदर्भ को हम लोग देख लेंगे। यह 27 से 31 जनवरी एससीओ की फिल्म फेस्टिवल जो है मुंबई में आयोजित होने वाली। PT फैक्ट याद रखिएगा इसे। एससीओ की फिल्म फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित की जाएगी? मुंबई में की जाएगी। आमंत्रण के बावजूद भारत की कोई, पाकिस्तान की कोई प्रविष्टि नहीं मिली। आपको पता है कि 2023 में एससीओ की बैठक भारत में होने वाली है, है ना। शिखर जो सभी मंत्री स्तरीय को जुलाई 2023 में होगी, तो जो जुलाई 2023 में इसका न्यूज़ विस्तृत रूप से कवर होगा, क्या इसके एस्पेक्ट आएंगे, क्या न्यूज़ आपको बैठक में ली जाएगी निर्णय इसके संदर्भ में। हालांकि उससे पहले कुछ चीज़ें आप लोग को याद रखनी चाहिए, जैसे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में हम लोग लगातार चर्चा की है। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 9 से 10 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में होनी है, जिसमें अमेरिका सहित जितने भी जी ट्वेंटी सम्मेलन सदस्य हैं वो सभी आएंगे, तो देशों के हिस्सा लेंगे। और ये दो सम्मेलन 2023 बहुत इंपॉर्टेंट है भारत के लिए, तो आप लोग इसे जरूर कवर कीजिएगा। इससे रिलेटेड कुछ बातें हम लोग देख लेंगे, जैसे आपको शंघाई सहयोग संगठन क्या है, पी फाइव क्या, शंघाई फाइव क्या कहलाता है, ये सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। कुछ इंट्रो इसका, ताकि आप लोग को जो छूट गया है पहले उसे कवर किया जा सके। कम से कम जुलाई तक आप लोगों का काम बना रहे, अगर कोई PT आता है तो इससे रिलेटेड चीज़ों को कवर किया जा सके। तो एससीओ क्या है? एक अस्थायी अंतर सरकारी अंतर अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और यह यूरेशियाई, याद रखिएगा, यूरेशियाई राजनीतिक आर्थिक सैन्य संगठन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। इसका इसका लक्ष्य क्या है? शांति, सुरक्षा और स्थिरता को कायम करना। ये तीन लक्ष्य आप अमूमन सभी संगठन में देखते ही हैं, इसका भी उसी उद्देश्य वही है। हालांकि ये कितना हद तक यह सही है, ये अलग आकलन का विषय है, ठीक ना। पर सभी संगठन, जो भी संगठन का निर्माण करता है उसका पीछे का अंतर्राष्ट्रीय संगठन या क्षेत्रीय संगठन के तौर पर उसका उद्देश्य यही होता है कि शांति, सुरक्षा और स्थिरता को कायम करे। उसके एससीओ का गठन 2001 में किया गया, इसका चार्टर 2002 में दो में हस्तांतरित किया और 2003 से यह लागू कर दिया गया। तो दो प्रश्न आपसे यहाँ से पूछे जा सकते हैं, इसके संगठन गठन कब किया गया और इसका लागू कब हुआ, तो 2003 से।
अब एससीओ 5 या शंघाई 5 याद रखिएगा, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। एस फाइव याद रखिएगा, तो ये क्वेश्चन का उत्तर बताइएगा, पी फाइव किन राष्ट्रों को बोला जाता है? पी फाइव लगातार हम लोग चर्चा में सुनते हैं, पी फाइव राष्ट्र की सूचना देखते हैं, तो ये पी फाइव क्या है हमको बताइएगा आप लोग। इस कितनी दफ़ा मैंने इस पर चर्चा किया है पी फाइव के बारे में। तो चलिए धन्यवाद, इसी तरीके से आप लोग आंसर देना देते रहना चाहिए। एससीओ चार्टर हो गया, एस अब एससीओ 5 जो है शंघाई 5 है। 2001 में एससीओ के गठन के पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान शंघाई 5 के सदस्य थे। इन 5 देशों का नाम याद रखिएगा, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप इस तरह भी याद रख सकते हैं। देखिए टू के और टू के अर्थात तजाकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान याद रखिएगा। उसके बाद रूस है, रूस याद रखिएगा। फिर ताजिकिस्तान है, टी याद रखिएगा। टू के आर टी एस ऐसे भी याद आप लोग रख सकते हैं, two K R T S, R T S बहुत जाना माना नाम होता है शॉर्ट फॉर्म, तो इसे भी इसे याद रख कर सकते हैं इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म बना के, या तो डायरेक्ट याद कर लीजिएगा, बहुत बड़ी रात में 5 को है। तो कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान, रूस जो है आपको इसका एस फाइव का देश माना जाता है। नोट याद रखिएगा, इसकी स्थापना एस फाइव की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में सीमा जो सीमांकन था उसके संदर्भ में विसैनिक विसैन्यीकरण वार्ताओं की एक श्रृंखला के तौर पर किया गया। आपको पता ही तो उन्नीस सौ इक्यानवे में रूस यूएसएसआर का सेना सीमाओं का जो तोड़ा गया, उसे विघटित किया गया। इन सब चीज़ों को लेकर इन सब चीज़ों को लेकर आपको उन्नीस सौ छियानवे तक के चीज़ों को देखने को मिलेगा। इसी के लिए सीमांकन और विसैन्यीकरण इस क्षेत्र में बनाए रखना, एशियाई यूरेशियाई जो क्षेत्र है उसमें, तो इसके संदर्भ में ये सब चीज़ें की गई थी। उसके बाद याद रखिएगा शंघाई के जो फाइव चार पूर्व सोवियत गणराज्यों द्वारा चीन के साथ सीमाओं की स्थिरता सुनिश्चित करने हेतु रूस से जो यूएसएसआर से टूट के जो राज्य बना था, देश बना था, वो क्या था, चीन के साथ सीमाओं को बेहतर करने के लिए, उसके निष्पादन के लिए क्या करना है, इसके लिए एससीओ के बैठक की बात की गई थी। वर्ष 2017 में भारत पाकिस्तान के जो सदस्य थे इसके बने थे, और 2021 में हालिया जो सबसे अधिक है उसके बाद ईरान इसका एससीओ का पूर्वकालिक सदस्यता ग्रहण की है। तो ये आपको याद रखना है, भारत पाकिस्तान 17 में, ईरान आपको 2021 में, और फिर एस फाइव याद रखना है। इसमें कम से कम इतनी बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी है। और उसके बाद जुलाई 2023 में जब होगा तो एससीओ के सारे मुद्दे पर हम लोग चर्चा करेंगे, इन सब चीज़ों को कवर करेंगे। उसके बाद देखिए, सुरंग में बारूदी सुरंग बिछाकर, समुद्र में बारूदी सुरंग बिछाकर दुश्मनी दुश्मनों पर कहर बरपाएगी आईएनएस वागीर। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको यह आईएनएस वागीर माना जाएगा सैन्य सुरक्षा, जो समुद्री सैन्य सुरक्षा उसके लिए। अब यह जो हिंद महासागर है या तो अंडमान निकोबार द्वीप है या अरब सागर, कहीं भी आपको जाकर यह क्या करेगा, समुद्र में बारूदी सुरंग, जैसे हम लोग देखते हैं ना जब भूमि पर बारूदी सुरंग बिछाया जाता है दुश्मन देश को, देश के चीज़ों को रोकने के लिए, सेनाओं को रोकने के लिए, तो वैसे ही समुद्र में यह क्या करता है, बारूदी सुरंग बिछाता है। तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को कवर करनी होगी। जैसे <clears throat> यह पांचवी पनडुब्बी है, याद रखिएगा पांचवी पनडुब्बी है कलवरी क्लास की। इसके तहत कई आधुनिक मिसाइल रखी गई है, उसे बस याद रखना, पांचवी पनडुब्बी है कलवरी श्रेणी का। और 67 मीटर यह पनडुब्बी है, अब 20 किलोमीटर और पानी में 40 किलोमीटर तक क्या कर सकता है, गति से प्रति घंटा की स्पीड से चल सकता है। 1000 किलोमीटर की दूरी एक बार में तय कर सकता है। 50 दिन समुद्र के भीतर ये लगातार रह सकता है। सोच के देखिए, 50 दिन कलवरी 50 दिन लगातार समुद्र के अंदर रहेगा। उसके 350 मीटर गहराई रहेगी इसका। ये सब चीज़ें डाटा आपको याद रखना है। कुछ चीज़ें मैं आपको कवर करूंगा। साइलेंट किलर इसे बोला जाता है, याद रखिएगा, वागीर को साइलेंट किलर कहा। ये चुपचाप जाएगा, सारूदी सुरंग बिछा देता है, उसके बाद अपना ये चले आएगा और कोई भी उससे सारूद समुद्री सुरंग में, जैसे मान लीजिए है ना, क्या करता है ये, मान लीजिए जल है, समुद्र का स्थल है, तो क्या करता है वागीर की जगह जगह पर है ना एक सुरंग बिछाता है, अर्थात बम होता है जिसको ना पोटेट कर देता है, छोड़ देता है और वो पानी में ऐसे ही तैरता रहता है। कोई भी आएगा, मान लीजिए एक समुद्री जहाज यहाँ से जा रहा है या पनडुब्बी जा रहा है, कोई भी दुश्मन जहाज, तो इस पर कोई किसी से टकराए को विस्फोट होता है, जिसके वजह से दुश्मन का ये जो पनडुब्बी होगा तो ये क्या होगा, समाप्त हो जाएगा। इसलिए इसे क्या बोला जाता है, साइलेंट किलर। चुपचाप आएगा, बिछा के चला जाएगा, इसको किसी को भी इसको ट्रैक नहीं कर सकता। ये सब चीज़ें आपको बताई गई है। इसके संदर्भ में नीचे भी दिया गया न्यूज एनालिसिस देखिए, एडमिरल हरि कुमार बोले 24 माह के भीतर नौसेना में तीसरी पनडुब्बी हुई शामिल। तो ये सब चीज़ें आप लोग को याद रखना है। यह क्या है, कलवरी श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी है, आईएनएस वागीर भारतीय सेना में शामिल। मडगांव याद रखिएगा, मझगांव डाक शिपयार्ड है लिमिटेड द्वारा निर्मित किया गया है। और नौसेना एडमिरल जो है आर के हरि कुमार, उनके उपस्थिति में ये चीज़ें की गई। तो दो तीन प्रश्न का उत्तर आप लोग फटाफट दीजिएगा। जैसे पहले प्रश्न का उत्तर क्या है, पहला प्रश्न क्या है कि तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन कौन है, ठीक ना, या पहला प्रश्न। दूसरा, भारतीय नौसेना की स्थापना कब की गई, स्थापना की गई, और इसमें वर्तमान में कितने इनके सदस्य, वर्तमान में कितने इसके जो अध्यक्ष क्रम चल रहा है, ये सब चीज़ें आप लोग को कवर करना है, बताना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, आ जाते हैं यहाँ पर।
चलिए, आईएनएस वागीर क्या है? आईएनएस वागीर याद रखिएगा, इनका नाम सैंड फिश एक मछली होती है उसके नाम पर रखा गया। यह हिंद महासागर का एक खतरनाक शिकारी माना जाता है। ध्यान रखिएगा, हिंद महासागर का एक शिकार जो छिप कर हमला करने का इसका नेचर होता है, तो इसी के नाम पर वागीर का नाम रखा गया है। ये सबसे पहले याद रखिएगा सैंड फिश, ये क्या करता है, बालू में छिपा रहेगा और जब इसके जो इसका शिकार आएगा ना तो बालू से निकल कर तुरंत अटैक करेगा। इसका वीडियो आप लोग देखिएगा यूट्यूब पर, सैंड फिश का वीडियो सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर, आपको एहसास हो जाएगा ये कैसे आपको हमला करता है। वैसे ही वागीर का नेचर है कि इस तरह क्या करेगा, वो छिपा रहेगा और जो भी इसका काम लक्ष्य निर्धारित है वो दिया जाएगा, वो कर लेगा। उसके बाद जो भी दुश्मन का जहाज आएगा वो उस पर हावी हो जाएगा। भारत में बनाई जा रही कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी से एक है। यह कितनी श्रेणी है? पांचवी है। ध्यान रखिएगा, ये प्रोजेक्ट फाइव के तहत भी बनाया जा रहा है। इस सब चीज़ों को याद रखना है। कलवरी श्रेणी पनडुब्बी जो युद्ध रोधी सबमरीन रोधी संचालन होता है, खुफिया जानकारी एकत्र करने, निगरानी, समुद्री माइन बिछाने के लिए सहित विभिन्न कार्य नौसेना। और याद रखिएगा पहला जो वागीर था, वागीर वन, याद रखिएगा ये 2001 के शायद आसपास इसको भारतीय सेना में भी शामिल किया गया था। इसी के संदर्भ में याद रखना प्रोजेक्ट पचहत्तर क्या है, पचहत्तर जो हमेशा चर्चा में रहता है, यह क्या है? प्रोजेक्ट भारतीय नौसेना का एक कार्यक्रम है जिसमें क्या है, इस योजना के तहत स्कॉर्पियन श्रेणी डिजाइन की छह पनडुब्बियों को स्वदेश निर्माण स्वदेशी निर्मित किया जा रहा है, जिसकी कुल लागत लगभग तैंतालीस हजार करोड़ है। तो ये सब चीज़ें आपको याद है, पहले भी मैं चर्चा किया हूँ। नोट याद रखिएगा, स्कॉर्पियन एक पारंपरिक संचालित पनडुब्बी होता है जिसका वजन लगभग पंद्रह सौ टन है, यह तीन सौ मीटर की गहराई तक जा सकता है। तो इसके लिए मड मड जगह मड जगह जो गांव है, डाक शिपयार्ड लिमिटेड एम डी एल, अक्टूबर दो हज़ार पाँच में हस्ताक्षर किए गए थे और लगभग तीन थ्री पॉइंट सेवन फाइव अरब डॉलर के सौदे के तहत फ्रांस के नौसेना समूह प्रौद्योगिकी सहायता छह स्कॉर्पियन श्रेणी के पनडुब्बियों का निर्माण का सौदा हुआ था। ये सब चीज़ें आप लोग को याद रखनी। अब अन्य सबमरीन क्या है इसके साथ साथ, तो प्रथम सबमरीन आईएनएस कलवरी याद रखिएगा, भारतीय नौसेना में दो हज़ार सत्रह में शामिल किया गया। दूसरी सबमरीन आईएनएस खेंदड़ी याद रखिएगा, खेंदड़ी, उसकी सितंबर दो हज़ार उन्नीस में सेवा में शामिल किया गया। भारतीय सेना तीसरी सबमरीन जो थी आईएनएस सबमरीन करंज याद रखिएगा, दो हज़ार इक्कीस में सेवा में शामिल कर लिया गया है नौसेना के सेवा में। उसके बाद चौथी याद रखिएगा वेला, आईएनएस वेला नवंबर दो हज़ार इक्कीस में भारत में शामिल किया गया है। उसके बाद जो पांचवी तो आप देख रहे हैं आज वागीर आज शामिल कर लिया गया। और उसके बाद छठी जो सबमरीन है, आपको छठी सबमरीन जो वागिस, वागरिस याद रखिएगा, वाग।
सिर, वागसिर, वागिर है या वागसिर है। 2023 के अंत तक नौसेना में शामिल करने का लक्ष्य रखा गया है। तो छह पनडुब्बी है, उसको याद रखना है कौन कौन कभी आपको शामिल किया गया। पहला आपको याद रखना है कलवरी, दूसरा खंडेरी, तीसरा करेंज, चौथा वेला और पांच पांचवा वागिर और दूसरा छठा आपको वाग वागसिर। तो ये पांचों श्रेणी का नाम याद रखना है ताकि एग्जाम में PT में प्रश्न पूछे तो कंफ्यूजन नहीं हो। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, एक PT फैक्ट और बात होगी। बृजभूषण में लगे जो बृजभूषण पर लगे आरोप है उसकी जांच के लिए छह सदस्य जो छठी बार जो विजेता रही हैं हमारे विश्व चैंपियन मुक्केबाजी की एस मैरीकॉम, उनके नेतृत्व में पांच सदस्यीय टीम का गठन कर दिया गया जो जांच देगा आपको एक माह के अंदर। तो जो भी जांच प्रक्रिया चल रही वो वेट एंड वॉच कीजिए, इसके संदर्भ में जो भी निर्णय आएगा उसको देखा जाएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, देखिए यहाँ पर चुनाव आयोग है ना, गहरे फर्जी विमर्श के लिए खतरा खतरों पर चुनाव आयुक्त जो मुख्य चुनाव आयुक्त है उन्होंने चिंता जताई है। और पहले भी मैंने आप लोग को बोला था कि ख्वाब में जो चीज़ें बताई जाती है या भविष्य उन्मुख तर्क और कुतर्क की जो बातें की जाती है वो बहुत खतरनाक होता है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए। इनके संदर्भ में ही बातें की गई, जो फर्जी बातें बोली जाती है कि हाँ जो हमारा जो सिस्टम है वो क्लप्स हो गया, जो सत्ता पार्टी है वो क्या करती है कि जो चुनाव में जो वोट वोटिंग मशीन है उसे हैक कर लेती, करवा लेती है और अपने पक्ष में वोट करवाती है। और इस तरीके से बहुत से आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते हैं, आप लोग देखते होंगे, उसी के संदर्भ में कुछ बातें की गई हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है, पहले भी मैंने इस पर चर्चा किया, तो उम्मीद हो आप सभी लोगों को अब चीज़ें समझ में आ रही होगी। देखिए गहरे फर्जी विमर्श प्रवृत्ति पर चिंता जताई और कहा कि इनके जरिए विघटनकारी तत्व जनता की धारणा को बदलने में लोगों को गुमराह करने का प्रयास करते हैं। अब मैं आपको क्या बोलूँ, इस प्रकार की घटनाएं क्या करती है, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक जो मान्यताएं हैं उस पर कहीं आघात होता है, लोगों को लोकतंत्र से क्या होता है, लोगों को लगता है ना कि क्यों नहीं वोटिंग, आपको वोटिंग की मात्रा प्रतिशत बढ़ रही, इसलिए नहीं पड़ती। तो लोगों को लगता है कि जिस दिन यह वोटिंग का होता है छुट्टी दिया जाता है सरकार को, तो लोग वीकेंड मनाते हैं, इसलिए उनको लगता है कि जवाबदेही मेरी नहीं है। जवाबदेही नहीं है, अगर वोट में अगर ऐसा कुछ बातें सत्ता पक्ष विपक्ष के द्वारा बोला जाता है और भी गहरा हो जाता है, चलो सब तो यही काम कर रहे हैं, क्यों मैं अपना टाइम वेस्ट करूँ। इस तरह क्या होता है, मूल रूप से जाके सभी कारणें आके क्या करता है, सभी कारक आके हमारी लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है, जनता के प्रति विश्वास होना चाहिए, लोकतंत्र में जो आस्था है, लोकतांत्रिक मान्यताओं को स्थापित करने की जो प्रक्रियाएं हैं, सभी पर आघात होता है और लोगों का है ना भ्रम स्थित हो जाता है, उत्पन्न हो सकता है इस प्रकार के विघटनकारी तत्वों के विचारधाराओं के विकसित होने से। उसी पर प्रश्न चिन्ह किया गया और आपको पहले भी मैंने बताया, लगातार ये सब चीज़ों को बताया है। फिर साथ में याद रखिएगा, यह बातें जो कर किया जा रहा था प्रौद्योगिकी का उद्योग और चुनाव निष्ठा विषय पर आज दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन पर बात की जा रही थी। तो आपको प्रश्न पूछ सकता है PT में कि अंतर्राष्ट्रीय चुनाव आयोग का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आपको कहाँ आयोजित किया गया, ये भी आपको कवर कर लेना है, ठीक है। किस विषय पर किया गया था ये भी चीज़ों को देखते चलना है। आज PT फैक्ट ज़्यादा है। देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में गई है जेंडर जो हमारे स्मृति ईरानी, कहते ईरानी जो जो है आपको स्मृति ईरानी वो गई हुई है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। तो जेंडर जो रिपोर्ट आता है इकोनॉमिक फोरम का उस पर प्रश्न चिन्ह लगाया, और लाजमी भी है कि उस पर प्रश्न चिन्ह लगाया जाए। क्यों? क्योंकि एक सौ एक सौ छियालीस देशों में एक सौ पैंतीसवां स्थान पर भारत रहा है, उसमें बार बार आता है, या उस प्रकार के रैंक दिए जाते हैं, या तो आकलन के तरीके गलत होंगे। जब भी मैं आपको पहले भी बताया है कि वर्ल्ड जो भी रिपोर्ट आता है वो कुछ लोगों के समूह के संदर्भ में, मान लीजिए हज़ार लोगों का आकलन ले लेता है, उसका रिपोर्ट औसत के तौर पर निकालता है, जो वास्तविक परिदृश्य को नहीं दर्शाता है। अब जितना आपको इधर 2014 के बाद महिलाओं सशक्तिकरण के लिए कार्य किए गए हैं उतना शायद ही कभी एक तरफा एक तरीके से किए गए होंगे। मैं आपको लगातार इसके संदर्भ में योजनाओं का नाम, अभी 10-15 योजना का नाम आपको भी पता होगा। तो इससे महिला कहीं ना कहीं सशक्त हुई है ना, महिला जवाबदेही तय हुई है, लोगों का भागीदारी बना है, राज्यों ने अपने सेवाओं में महिलाओं की भागीदारी दी है। बिहार का आप नाम ले सकते हैं इसके लिए, बिहार ने महिला रेजिमेंट बनाया है, पुलिस में सबसे बड़ा संख्या महिलाओं का है, तो देश में, पूरा देश में। तो ये सब चीज़ें आपको देना होगा, बताना होगा। तो ये सब चीज़ें अगर नहीं फॉलोअप करता है जेंडर गैप रिपोर्ट में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, तो इसकी कार्य और मंशा, कार्य और मंशा पर क्या किया जाता है, प्रश्न चिन्ह किया जा सकता है और किया भी जाना चाहिए। क्यों आप एक जगह बैठ के आप आकलन कीजिएगा और नाम बोलिए कि मेरे रिसोर्स के आधार पर मैंने आकलन किया, और रिसोर्स बहुत डीप लेवल पर जाके काम करता है। पर आपको पता है कितने ऐसे व्यक्ति जिनका आकलन वर्ल्ड जेंडर गैप रिपोर्ट में उनसे राय मांगी जाती है। एक कोई तो आप इसका सीरीज डेवलप कीजिए, ओपन सीरीज लाइए, हाँ एक आप ओपन कर दीजिए कि चीज़ें इस पर जाके वोटिंग कर सकेगा, उसके आधार पर भी आकलन कीजिए, तो वोटिंग के माध्यम से समझ पाएगा हाँ क्या विचार है। केवल विशेषज्ञ नहीं बता सकते हैं कि सामग्री का क्या आधार है, क्या धरातल पर, क्या ग्राउंड लेवल पर क्या समस्या है, कितने महिलाएं सशक्त हुई है बताइए। अब ये चीज़ समझिएगा, बिहार के जो शराबबंदी है, शराबबंदी योजना है, महिलाओं को कितना रूप से सशक्त कर रही है, कर रही है ना, <clears throat> कर रही है, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, सामाजिक रूप से कर रही है। तो ये चीज़ें कैसे रिपोर्ट में शामिल किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, तो ये सब बेनिफिट आपको जेंडर जेंडर गैप रिपोर्ट में नहीं किया जाता है। इसी तरह उड़ीसा में है, केरला में है। बहुत से मॉडल है जो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए किया गया। तो सारे का आकलन एक निष्पक्ष तरीके से किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, केवल जन्म के आधार पर या उससे संबंधित जो भी जेंडर गैप रिपोर्ट में मानक बनाए गए वही आधार पर केवल आकलन किया जाएगा। उसके लिए बहुत से आयाम को क्रिएट करना होगा और भारतीय परिप्रेक्ष्य में चीज़ों को करना होगा। अब ये नहीं मानक तय किया जा सकता, जो मानक यूरोप के लिए वही मानक आपको एशिया के लिए होगा, वही मानक आपको अफ्रीकी कंट्री के लिए होगा। हर देश के लिए अलग अलग मानक तय करना होगा, उसके आधार पर एक न्यूट्रल मानक बनाइए, उसके बाद आकलन कीजिए। ये भी चीज़ें आपको नहीं होगा। जो यूरोप में जो विकसित देशों के लिए मानक होगा क्या वही अल्प विकसित देशों के लिए हो सकता है? ऐसे तो हमेशा ये पीछे ही रहेंगे, जबकि ऐसे बहुत से कंट्री अफ्रीकी कंट्रियों में जहाँ पर सुधार महिलाओं के संदर्भ में हो रहा है, देखने को मिल रहा है, या तो रिपोर्ट अलग अलग कंट्री बायलैटरल निकालिए, तो ये सब कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह के प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है इनके रिपोर्ट पर। ये सब चीज़ याद रखनी है, कभी भी प्रश्न पूछे, खामियां पूछे तो इन सब चीज़ों को बता सकते हैं, इसको राइट डाउन करवा सकते हैं ताकि आपका आंसर इम्प्रूवमेंट हो। देखिए यहाँ पर बात की गई, अब इस आंकड़े को कभी वो लोग शामिल नहीं करेंगे। जैसे देखिए भारत में पंचायत स्तर पर स्थानीय चुनाव में चौदह लाख महिलाएं निर्वाचित हुई हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भारत के जेंडर प्रणाली अध्ययन करने की इच्छा जताई। तो सोच के लीजिए कि अब चौदह लाख महिलाएं हैं ना निर्वाचित हुई, विश्व में कोई इतनी बड़ी संस्था होगी कहीं भी होगा बताइए जहां पर चौदह लाख महिलाओं की भागीदारी किसी स्थानीय शासन प्रशासन में आया होगा। हालांकि छोटे स्तर पर ये प्रशासन है पर है ना, इससे चौदह लाख महिलाएं निर्वाचित होती है। तो स्थानीय चुनाव के संदर्भ में चीज़ों को देखना है, समझने की बात है कि निर्वाचन की जो प्रक्रिया, भागीदारी है, निर्णय लेने की क्षमता, डेवलपमेंट हो रहा है और भी आयाम डेवलप हुए, तो इसके लिए आकलन का जो स्थिति है वो पैमाना जो है ना उसको व्यापक बनाना होगा, उसको आधार देना होगा कि हाँ किस आधार पर हम इसका आकलन करेंगे, केवल एक तरफी एक दृष्टि नहीं कर सकते। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, ये हो चुका है, इसको कवर कर लेना है जो हमारे जो वीर शहीद है उन सबों को। नेक्स्ट हम लोग नीचे बात करेंगे। देखिए सड़क दुर्घटना, अब ये देखिए सड़क दुर्घटना जो कारण निवारण है उसके संदर्भ में लगातार चर्चा हुई है। साइरस मिस्त्री की मौत हो या हाल ही में ऋषभ पंत की दुर्घटना हो, उसके बाद बहुत सी ऐसी घटनाएं जो आई राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय रहा है। उसके सड़क हादसे के संदर्भ में बहुत सी चीज़ों को कुछ संदर्भ दे दिया और मैंने आप लोगों को गेस भी किया इस साल के प्रश्न में सड़क दुर्घटना से संबंधित प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, ये सब चीज़ों को कवर किया जाएगा। उसी के संदर्भ में विश्व में तरकीब विश्व में तकरीबन दस फीसदी वाहन ही भारत में, लेकिन सड़क हादसों में एक चौथाई के एक चौथाई से अधिक क्या है भारत में जान गंवाता है लोग। तो आंकड़े देखिए हमारे पास दस प्रतिशत ही वाहन है और हम कितना करते हैं एक चौथाई आपको दुर्घटनाओं शिकार भारतीय मौतों का कारक बनता है। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है आंकड़े के सहित। एक सबसे बड़ा सवाल क्या है, यही है कि हम सड़कों पर सभी के लिए सुरक्षित कैसे बनाएं। अब बात सही है, जैसे सड़क ये है, सड़क पर हर सड़क के स्तर, मान लीजिए पैदल यात्रियों के लिए सड़क सुरक्षा हम कैसे क्रिएट करें, साइकिल वाले यात्री जा रहे हैं उनके लिए सड़क सुरक्षा हम कैसे निश्चित करें, मध्यम लाइट वेट के जो व्हीकल जा रहे हैं उसके लिए सड़क सुरक्षा कैसे सुनिश्चित हो, हाई व्हीकल जो है, हाई वेट वेटेज व्हीकल है उसके लिए सड़क सुरक्षा कैसे निर्मित किया जाए, स्थापित किया जाए, ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और ये कहीं ना कहीं क्या होता है, कहीं ना कहीं सभी के लिए प्रश्न चिन्ह खड़ा कर ही देता है और इस पर सभी अपने अपने स्तर पर समस्याएं उत्पन्न कर देती है। इसी के लिए Delhi hit and run case तुरंत के बाद कई तरह के मांगे सामने आई थी। हिट एंड रन केस आप लोग जानते ही है, बहुत नामी गिरामी हस्ती के साथ है, सलमान खान से संबंधित है। हिट एंड रन आपको बहुत से ऐसे मामले देखने जहाँ पर आपको सब चीज़ें उभर कर सामने आई हैं, जहाँ पर आपको फुटपाथ पर लोग सोए रह सोए रहते हैं महानगरों पर, वहाँ पर लोग गाड़ी चढ़ा के चले जाते, रुकते भी नहीं। इस प्रकार से जैसे हाल ही में आपको हिट एंड रन का केस ये भी देखने को जहाँ पर एक महिला को लगातार सत्रह से अट्ठारह किलोमीटर तक घसीट के ले गया, वो हिट एंड रन में ही आता है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखें, ये सब बिंदु आयाम लेकर आते हैं सड़क सुरक्षा के संदर्भ में। इसमें दिल्ली पुलिस की जो पुलिस में कई भर्तियां लेकर आरोपित ड्राइवर की मौत की सज़ा देने जैसी मांगें शामिल की गई। बहुत से आयाम एस्पेक्ट आपको कवर किए जाते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या है आपको याद रखना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संदर्भ में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके बहुत सी हम लोग बातें पहले भी की हैं, डाटा आपको <clears throat> कवर किया गया है। इस सब के चीज़ों को आपको रेखांकित करना है। सड़क हादसे क्यों होते हैं ये आप लोगों को ध्यान रखना। पहला कारण, दूसरा कारण, तीसरा कारण, चौथा कारण आपको दिया गया है, पांचवा कारण। तो पांचों कारण को अंधाधुंध रफ्तार होना एक सबसे बड़ा कारण है। हाई स्पीड गाड़ियाँ आ गई है उसके कारण होता है। ट्रैफिक नियमों को हम लोग तोड़ते हैं लगातार, उसका पालन नहीं करते हैं। नशा से कर नशे में हम लोग आके गाड़ियाँ चलाते हैं, गाड़ी चलाने के कारण दौरान में नींद आके कारण, देखिए बहुत सी चीज़ें आपको देखने को सभी आपको धरातलीय स्तर पर दिखता होगा। उसके बाद खास्ता हाल सड़कों या उन पर अतिक्रमण के कारण, पांचवा गाड़ियों के खराब हालत या आखिरी कारण यह भी माना जाता है। तो ये सब कहीं ना कहीं पांचों कारण या अन्य कारण भी आपको इसमें शामिल हो सकते हैं। तो ये कारण आपको याद रखना। इसके साथ ही साथ याद रखना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम लोग इसमें उपयोग कैसे करने कर सकते हैं। जैसे वाहनों में ए आई लेस करके उसे ट्रैकिंग संभव आसान किया जा सकता है। इससे वाहन ड्राइविंग और रफ्तार के पैटर्न पर नज़र रखा जा रखा जा सकता है। ये सब नए मॉडल में आप लोग को लागू करने की ज़रूरत है और ताकि स्पीड लिमिट बनाया जा सके। इन सब चीज़ों को जियो फेंसिंग जैसी तकनीक को इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे शहरी दुर्घटनाओं आंशिक जो क्षेत्र होते हैं उसके लिए जियो फेंसिंग का कॉन्सेप्ट लाए, जिसमें हम लोग फेंसिंग के तहत जीपीएस तकनीक के तहत उसका आकलन बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इसी तरह जीरो जो आवर होता है, गोल्डन आवर जिसे हम लोग कहते हैं, उसके लिए भी हम लोग कोई दिशा निर्देश बना सकते हैं। ये सब चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए।
इसके बाद देखिए ऑस्ट्रेलिया की प्रायोगिक तौर पर जो जो इंग्लिशन लर्निंग सिस्टम लागू किया है, वैसे ही हम भारत में भी कर सकते हैं। अर्थात ड्राइवर अपने श्वास का सैंपल देता है तभी उसके गाड़ी स्टार्ट होगी, अर्थात हम वो किसी मादक पदार्थ का वहाँ सेवन किया है या नहीं किया, इसकी जांच की जाएगी तो ही उसकी गाड़ी आपको प्रयोजकों के द्वारा दी जाती है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हम लोग ऐसे ही नहीं इन सब चीज़ों पर सुधार पर यह भारत जैसे राष्ट्र में कितना धरातलीय स्तर पर लागू किया जा सकता है, ये भी सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। जहाँ पर हर मत, हर विचारधारा हर दस किलोमीटर बदल जाता है, पंद्रह किलोमीटर बदल जाता है। तो ऐसी समस्याएं हमको देखनी पड़ेगी। यहाँ हर राज्य का अलग अलग नियम है। जो राज्य का महाराष्ट्र का नियम है वो बिहार में नहीं है, जो बिहार में है वो केरला में नहीं है, जो पूर्वोत्तर राज्य में वो नहीं है। अब मान लीजिए हम शराबबंदी बिहार में है, झारखंड में हम करेंगे तो झारखंड के जो जनजातीय क्षेत्र या वहाँ के लोकल जो ट्रेडिशनल चीज़ें वो प्रभावित हो जाएंगी। अब हम उत्तर पूर्वी राज्यों में करेंगे वहाँ समस्या आ जाएगी। तो यहाँ पर हमको कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन करने वाला एक न्यूनतम मानक तय करना होगा। यह सबसे बड़ी आपको समस्या के तौर पर भी देखने को मिलता है। तो ये सब चीज़ें आपको कवर करनी, इससे ज़्यादा कुछ कवर नहीं करना है। देखिए ये जो अनियंत्रित क्षेत्रिक सत्र की समस्या है, जो लगातार सत्र आपको लेट होते हैं उसको संदर्भित चीज़ें हैं। देखिए ये कहीं कहीं समझ बस विकसित करता है कि इसके लिए क्या होगा, पर एग्जाम और इन चीज़ों को नहीं कवर करता, इसलिए इसका एनालिसिस नहीं किया जाएगा। बाकी चीज़ें आप पढ़ने का इच्छा हो तो आप पढ़ सकते हैं, बेशक पढ़ सकते हैं। पेपर आपको ग्रुप में शेयर किया गया है, अब पेपर सुबह आपको जल्दी सुबह सुबह मिल जाएगा। अब ग्रुप में आप लोग उसे देखिएगा और चीज़ों को कवर कीजिएगा। उसके बाद देखिए हम लोग और भी नीचे एक न्यूज़ है, एनालिसिस करना है। चलिए न्यूज़ एक नीचे है उसको हम लोग देख लेंगे, उसके बाद आज का न्यूज़ एनालिसिस समाप्त हो जाएगा। उसे विशेष कुछ नहीं था। देखिए मक्खियों पर संक्रमण से बचाएगा खास टीका, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? जो मधुमक्खी पालन वाले लोग हैं, किसान हैं, उसके लिए बहुत ही फायदा होगा। एक ऐसे टीके का निर्माण किया जा रहा है जो रानी मधुमक्खी होती है ना, उसका पर प्रभाव लाएगा और उसे इस प्रकार के बहुत से वायरस से उस प्रकार के चीज़ों को कवर करेगा जिससे इसकी सुरक्षा की जा सके। देखिए मधुमक्खी की टीका देने की प्रक्रिया बहुत आसान नहीं है। दरअसल मक्खी मक्खी छाती जो छत्ता जो रानी मक्खियों को निर्भर रहता है और रानी मक्खी का आहार जो होता है रॉयल जेली कहा जाता है। देखिए रानी जो मक्खी होगी, छत छत जो मधुमक्खी का छत आप लोग देखते हैं, उसमें जो रानी मक्खी रहती है, जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, जो मध का या मधु का निर्माण करती है, तो वो रॉयल रॉयल जेली कहा जाता है उसे, उसके आहार को। इसके तहत क्या है, जिसके कामगार मक्खियों तैयार करती है। और मधुमक्खी पालक जो होते हैं छत्ते की शुरुआत में एक रानी मक्खी और 50 से 200 कामगार मधुमक्खियों के साथ काम करते हैं, ताकि जो रॉयल जेली बनाने में कामगार मधुमक्खियों का सहायता प्राप्त हो और खास आहार के दिया जा सके, यथा क्वीन कैंडी कहते हैं। ये सब चीज़ें टर्मिनोलॉजी याद रखिएगा, मधुमक्खी पालन में ये सब यूज होता है और प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। अब टीके के संदर्भ में देखिएगा, एक बार टीका ये दे दिया जाएगा तो जीवन काल तक प्रभावी, जो रानी मक्खी का जीवन काल है वो आपको उतना प्रभावी। रानी के मधु मक्खी बदलने की स्थिति पुनः टीका से, चूँकि रानी मक्खी आपको लानी होगी, इसके लिए टीकाकरण के संदर्भ में यूरोपीय फाउल ब्रूड संक्रमण का टीका बनाने की दिशा में हो रहा है शोध। यह कहीं ना कहीं भारतीय परिप्रेक्ष्य में ज़्यादा असर लेकर आएगा। क्या बताता है शोध, इसे देख लीजिए। सोलह जो प्रतिशत है परागण मधुमक्खियों द्वारा होता है फूलों के पौधों से। तिरानवे प्रतिशत उपज बढ़ सकती है मधुमक्खी के परागण से। प्याज इस जो आपको ये संग जो टीका लेकर आया जा रहा है उसके लिए एक सौ सतासी प्रतिशत बढ़ सकती है धनिया की उपज मधुमक्खियों के परागण से। तो देखिए प्याज धनिया जो उपज है उसके आसपास अगर ये सब चीज़ें की जाती है तो मधु मधुमाखन पर जो पालन है और भी वृद्धि होती है। ये सब चीज़ तैंतालीस प्रतिशत उपज बढ़ सकती है यदि सरसों का परागण मधु मधुमक्खी करे। तो देखिए यह सब है ना आपको याद रखना है। क्या सबसे ज़्यादा किसमें, प्याज के परागण, क्योंकि वहाँ पर जानते हैं मेटाबॉलिक चीज़ों को कवर किया जाता है, ये सब चीज़ें याद रखनी है। बस नॉलेज के लिए इन सब चीज़ों का प्रश्न मिसलेनियस में प्रश्न पूछ दे तो आप लोग इसे जरूर देने का आपको कवर किया जा सके। एक चीज़ यहाँ पर एक PT फैक्ट याद रखिए, आज ही के दिन क्या था, 1950 में आज ही के दिन जनगणमन संविधान का क्या हुआ, भारत का राष्ट्रगान का दर्जा दिया गया। 24 जनवरी है, आप लोग को पता ही है। और 1911 में रविन्द्रनाथ टैगोर बांग्ला भाषा में लिखे थे और 27 दिसंबर को इसे पहली बार कब गाया गया, आपको कलकत्ता अधिवेशन, आपको भारतीय राष्ट्रीय के कलकत्ता अधिवेशन। ये सब PT फैक्ट इसे कवर कीजिए, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं है। बस जानकारी जो भी थी, आज बहुत छो, छोटा वीडियो है, आप लोग खुश होंगे आज, हमको मुझे पता है। बाकी चीज़ें अभी क्वेश्चन आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा, जो जो UPSC, BPSC और यूपीपीसीएस का मेंस का आंसर राइटिंग का है, क्वेश्चन ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा ऐप के ग्रुप में, तो आप लोग इसका आंसर आज लिख के भेज दीजिएगा। कल का यूपीएससी का मैंने आप लोगों को ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप पर भी शेयर किया है और बीपीएससी वाला ऐड हो जाएगा आज, तो ये सब चीज़ों को आप लोग कवर कर लीजिएगा, देखिएगा उसका कैसे लिखना चाहिए, कैसे किन किन शब्दों का यूज होना चाहिए, ये सब किस तरीके से आप लोगों को बताया गया। ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि जो आंसर राइटिंग का जो दिया गया है वो फॉर्मेट क्या आप लोग के लिए उपयोगी बनेगा या नहीं बनेगा। तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो एनालिसिस के साथ कल। धन्यवाद, जय हिंद।